दोस्तों अगर आप एक महिला हैं एक लड़की हैं एक फीमेल कैंडिडेट हैं और आप भारते वायू सैना यानि की इंडियन एर फोर्स में जाकर अपने देश की सेवा करना चाहती हैं तो यहाँ पर इंडियन एर फोर्स ने सबसे बड़ा मौका आप सभी के लिए दिया है से कब तक स्टार्ट होंगे दोस्तों 17 जनवरी से इसके ओनलाइन फोर्म स्टार्ट हो जाएंगे और इसकी जो लास्ट डेट रहने वाली है आप देख सकते हैं 6 फरवरी 2024 रहने वाली है तो 6 फरवरी 2024 इसकी लास्ट डेट रहने वाली है और दोस्तों आपका एक्जाम डे एरफोर्स में जाना चाहती हैं तो यहाँ पर आप सभी के लिए बहुत बड़ी अपोर्चुनिटी आ चुकी है दोस्तों यहाँ पर मैं आप सभी को बता दूं कि इसके फोर्म को भरने के लिए आपकी क्या-क्या क्वालिफिगेशन होनी चाहिए तो साथियों यहाँ पर इन अगर यह चीज आपको समझ में नहीं आई तो अपनी डेट ओफ वर्थ हमें कमेंट बोक्स में लिख देना मैं आपको बता दूंगा कि आप इसके फोर्म को भर सकती हैं या नहीं भर सकती दोस्तों यहाँ पर अपर एज लिमिट 21 साल है तो 21 साल तक आप इसके फोर्म को भ एक आई है टेकनिकल की जिसको एक्स ग्रूप बोलते हैं एक आई है नोन टेकनिकल की जिसको वाई ग्रूप बोलते हैं तो दोस्तों यहाँ पर मैं आप सभी को बता दूं अगर आपके पास 12th क्लास में आपके पास या तो आर्ट है या कोमर्स है या फिर आपके पास बाय तो आप non-technical का form भर सकते हैं, एरफोर्स में non-technical के लिए apply कर सकते हैं, इसके लिए आपके 12th pass होना चाहिए, 12th pass आपने की हो, कम से कम 50% नंबर आपके 12th class में होने चाहिए, और English में 100 में से कम से कम 50% नंबर आपके होने चाहिए, तभी आप इसके form को भर सकते हो, और दोस्त तो दूसरी है technical, technical केवल math वालों के लिए है, अगर आपके 12th में physics, math और English था, और total 50% नंबर थे, overall और English में 50 नंबर अलग थे, 100 में से, तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं technical के लिए, और non-technical के लिए, यहाँ पर कोई भी apply कर सकता है, चाहे art हो, चाहे commerce हो, चाहे by हो, चाहे math हो, तो यहाँ पर कोई भी apply कर सकता है, non-technical के लिए, तो यह हो गया education, qualification, दोस्तों कुछ candidate हमसे पूछ रहे थे, कि जो 12th class में study कर रहे हैं, वो भी इसके form को भर सकते हैं क्या, तो वो इसके form को नहीं भर सकते, यह चीज आपको अच्छे से पता होनी चाहिए, क्योंकि इसक इसके form को भनने के लिए 12th की mark sheet आपकी मांगी जाती है, तभी आप इसके form को भर सकते हैं, दोस्तों बात करें height की, तो जितने भी male candidate हैं, उनकी जो height रहनी चाहिए, आप देख सकते हैं, 152.5 cm होनी चाहिए, जितने भी male candidate हैं, और female, जितने भी महिलाएं हैं, उनकी जो height है, 152 cm होनी चाहिए, और दोस्तों यहाँ पर छूट भी दी गई है, जितने भी North East Hill Reason की females हैं, उनकी जो height है 147 cm होनी चाहिए, और जितने भी लक्षवदीब की candidate हैं, लक्षवदीब की candidate की height 150 cm होनी चाहिए, यह यहाँ पर छूट दी गई है height में, weight आपका height और age के according होना चाहि यह chest जो है only male candidate की मापी जाती है, female की नहीं होती है, दोस्तों यहाँ पर other चीजें medical वगएरा दे रखा है, मैं हाँ पर यही चीजें आपको बता रहा हूं ताकि आप form फिल कर सकें, और यहाँ पर आपको इसके notification में complete जानकारी मिल जाएगी, इसका जो notification है आप यहाँ पर download क कर सकते हैं, इसका link मैं आपको दे दूँगा, तो दोस्तों अब बात करते हैं इसके selection procedure की, तो साथियों selection procedure में आप देख सकते हैं, सबसे पहले phase में जब आप इसका form भर दोगे, तो सबसे पहले आपका online test होगा, तो online test यहाँ पर अगर आप technical group के लिए भर रहे हैं, तो यह सब्जेक्ट आपके आने वाले हैं, अगर आप technical के लिए form भर रहे हो, और technical के लिए के अबल वो ही भर सकता है, जिसके 12th में math और physics थी, दोस्तों अगर आपके 12th class में math और physics नहीं थी, art थी, commerce थी, या फिर bio थी, तो उनको non-technical के form भरना होगा, और non-technical के form में आपको total 10-40 मिनट दिये जाएंगे, आपके एक्जाम के लिए और आपके एक्जाम में, English subject आएगी, Reasoning आएगी, General Awareness याने की GK और math आएगी, इन subject से आपके यहाँ पर सवाल पूछे जाएंगे, जितमें भी non-technical वाले हैं, और दोस्तों अगर आपके 12th में physics और math थी, और आपने technical और non-technical दोनों का form भरा है, तो यहाँ पर आपका जो टोटल एक्जाम होगा, वो 85 मिनट का होगा, जिसमें आपके जो है, Reasoning, GA, यानि की General Awareness, इसके साथ ही English, Math और Physics, टोटल सभी subject आएंगे, तो यह चीज़ आपको अच्छे से पता होनी चाहिए, और आपके जो negative marking रहेगी, 0. 2.25 नमबर रहेगी, यानि की 1 by 4 की आपकी negative marking रहने वाली है, तो आपने अगर 12th pass कर ली है, 50% नमबरों के साथ, और इसके साथ ही आपकी English में कम से कम 100 में से 50 नमबर हैं, तो आप इसके form को easily भर पाओगे, कोई भी दिक्कत यहाँ पर आपको नहीं होगी, तो दोस्तों, 12th पास आपने कर ली है, तो आप इसका form जरूर भरिएगा, 17 यहाँ पर आपकी जो मार्च है, यहाँ पर आपका exam होगा, और 17 जनवरी से 6 फरवरी तक आप इसके form को भर सकते हैं, दोस्तों, यह थी जानकारी एरफोर्स में सभी लड़गियों की, तो अगर आपका भी कोई चैनल को सबस्क्राइब कर लेना, तो फिर मिलेंगी एक ऐसी ही नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत